बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम जी। आज के इस लेक्चर में मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ और आज जो चीज़ हम देखने वाले हैं वो है data wrangling. data को क्लीन करना या data को समझ के उसके अंदर जो डिफरेंट किस्म की एरर्स हैं उसे रिमूव करने को data wrangling करना बोलते हैं। Data wrangling के अंदर हम डिफरेंट चीज़ों और डिफरेंट कॉन्सेप्ट्स को समझते हैं। data एक हमारे पास आ जाता है, फिर उसको साफ सुथरा बना के ताकि उससे हम रिपोर्ट जनरेट कर सकें, वहां तक के सफ़र को data wrangling बोला जाता है। इसी को data cleaning भी बोला जाता है, इसी को data को ऑप्टिमाइज करना भी बोला जाता है, इसी को data को प्रिपेयर करना भी बोला जाता है। यानी कि data से जितने भी आप आउटपुट्स लेते हैं उससे पहले data को तैयार करना ताकि आपको आउटपुट्स अच्छी मिलें, इस चीज़ को हम data wrangling बोलते हैं। आज हम Excel में ये काम करेंगे। Excel से पहले हम पाइथन और बाकी चीज़ों में ऑलरेडी काफ़ी जगहों पे सिखा चुके हैं कि data wrangling कैसे होती है, लेकिन आज का ये सेशन बाकायदा Excel के अंदर data wrangling करने पे होगा। साथ साथ हमारी पावर बीआई की ट्रेनिंग जो वो तो चल ही रही है, लेकिन Excel के अंदर हम ये चीज़ें सीखने वाले हैं। मैं अपनी स्क्रीन आपके साथ शेयर करता हूँ और एक प्रॉपर प्रोजेक्ट आज हम करने वाले हैं data wrangling पे, और वो प्रोजेक्ट जो है वो सारी की सारी टेक्निक्स जो यहाँ पे हम यूज़ करेंगे वो सेम आप किसी भी data सेट पे भी यूज़ कर सकते हैं। मैं स्क्रीन आपके साथ शेयर करता हूँ। स्क्रीन में आप देख सक रहे हैं कि हमारे पास यहाँ पे गूगल है और गूगल के ऊपर हमने सबसे पहले एक data सेट फाइंड आउट करना है, और जो बहुत ही आसान data सेट है जहां से मैं स्टार्ट करता हूँ हमेशा, वो data सेट से हम स्टार्ट करेंगे आज। और उस data सेट का नाम है Titanic का data, Titanic data सेट। और इस data सेट को हम कैगल से फाइंड आउट कर सकते हैं। यानी कि जब आप Titanic data सेट लिखेंगे आपके सामने इस तरीके से कैगल Titanic आ जाएगा, और इसका मतलब ये है कि आप Titanic से इस data सेट, कैगल से इस data सेट को देख सकते हैं। कैगल वही वेबसाइट है जो पिछले दिनों मैंने आपको बताया था, कैगल डॉट कॉम। इस पर आप जाके अपनी आईडी ज़रूर बनाएं और data एनालिस्ट के लिए एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म का जो है वो रोल प्ले करती है। मैं इस पर क्लिक करता हूँ और ये data है Titanic की वो जो कश्ती डूब गई थी उसका data. तो अक्सर औकात आपको ये data set Titanic machine learning from disaster इस तरीके से मिलता है, और कभी कभार आपको Titanic का जो data है वो सिंपल data के फॉर्मेट के अंदर मिलता है जो हम अभी देखते हैं, जिसमें आपके पास ना तो ट्रेन एंड टेस्ट की वैल्यूज नहीं होती बल्कि डिफरेंट data सेट होता है। तो मैं यहाँ पे आपको जो data के सामने लेके आऊँगा that will be this data set. Let me see, जो data सेट हमें ठीक लगेगा हम वो डाउनलोड करेंगे। ये आर आर एफ का है, we don't need this one, we need CSV files, so not this one. Google पे जाके हम लिखते हैं Titanic CSV data. तो ये हमारे पास गिटहब पे भी पड़ा हुआ है, but we also have Titanic data set here. Let me see. And यहाँ पे थोड़ा नीचे आके आप अगर columns देखेंगे तो ये एक data सेट है, ये बिल्कुल वही data सेट है जो हमें चाहिए। तो जब तक आप इसमें लॉगिन नहीं होंगे कैगल में तो आप यहाँ पे डाउनलोड का बटन नहीं देख पाएंगे। तो मैं इसको डाउनलोड करता हूँ। ये data हमारे पास जिप फाइल के अंदर आ चुका है। मैं इसको अब लेके जाऊंगा अपने उस फोल्डर के अंदर जहाँ पे हम सारे के सारा काम कर रहे हैं। तो मैं यहाँ पे फोल्डर का नाम देता हूँ ज़ीरो टू, इसको हम बोल देते हैं data wrangling Data wrangling कैसे मैंने नाम दिया और it will be saving this like here. और यहाँ से मैं उठाता हूँ डाउनलोड से जिप फाइल, इसको कॉपी करके मैं यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। अब यहाँ पे इस फाइल को मैं एक्सट्रैक्ट करूँगा, एक्सट्रैक्ट ऑल, और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कहीं पे भी आप इसको एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं और Data Wrangling के फोल्डर के अंदर ही हम इसको एक्सट्रैक्ट करेंगे। ये data सेट जो है मेरे पास एक्सट्रैक्ट हो गया, इसको मैं डिलीट कर देता हूँ। You know the trick, आपने ये वाली जो फाइल है इसको यहाँ पे पेस्ट कर लेना है एंड here you go, ये data सेट आपके सामने जो है वो मौजूद है। अब यही data सेट का जो लिंक है मैं आपको यहाँ पे प्रोवाइड करने वाला हूँ चैट के अंदर, ताकि आप इस data सेट के ऊपर काम कर सकें जब मैं यहाँ पे आपको पढ़ा रहा हूँ। सो, आप इसको डाउनलोड भी कर सकते हैं लेटर ऑन भी, लेकिन अभी भी कर सकते हैं। यही चीज़ मैंने डिस्कॉर्ड के सर्वर के अंदर भी अभी अपलोड कर दी, तो वहाँ से भी आप इस data सेट को देख सकते हैं। सो Titanic का data हमारे पास आ चुका है, जो मेन हमारा प्रॉब्लम है आज का कि हमने किस तरीके से एक data सेट को रैंगल करना है। Titanic का data आपके पास जब आ गया, आप इस data सेट को पहले तो देखते हैं कि इसमें क्या-क्या चीज़ें, जैसे ये एक data सेट है और इसकी फाइल अगर आपने देखनी है तो आप इसकी प्रॉपर्टीज ओपन कर सकते हैं। से फॉर एग्जांपल आल्ट एंटर दबा के, तो अगर मैं गौर करूं तो ये कॉमा सेपरेटेड वैल्यू है, यानी कि CSV फाइल है, ठीक है। CSV फाइल क्या होती है, जहां पे columns की जगह पे कोमे लगे होते हैं, ठीक है। और इस फाइल को ऑब्वियसली मैं यहाँ पे डबल क्लिक करूंगा, ये ऑफ कोर्स मेरे पास Excel में ओपन हो जाएगी। जैसे मेरे पास CSV Excel में ओपन होगी, sorry just give me one second, screen जो है मेरी वो फुल स्क्रीन पे चली गई है, I don't need to do that, okay. तो ये इस तरीके से हमारे पास Excel की फाइल जो है ये ओपन हो जाती है, राइट। मैं इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेता हूँ ताकि आपको सही तरीके से नजर आए। अच्छा जी, स्क्रीन आपको नजर आ रही है तो प्लीज़, अ, मुझे चैट में बताइएगा कि आप स्क्रीन देख पा रहे हैं, राइट जी। तो यहाँ पे इसको मैं सेव एज करता हूँ। सेव एज करने के बाद मैं यहीं पे इसको CSV की बजाय Excel वर्कबुक में सेव कर देता हूँ। मतलब ये कि सेव एज करने के बाद यहाँ से Excel वर्कबुक में सेव हो जाएगी, तो ये Excel की फाइल एक बन जाएगी, मैं इसको सेव कर लूँ। अब ये जो CSV फाइल थी, अब आप देखेंगे उसी फोल्डर के अंदर एक Excel की फाइल भी बन गई है जो ये वाली है। मैं CSV को अभी रिमूव कर देता हूँ because we only need this Excel file, ठीक है। Excel फाइल की एक्सटेंशन होती है XLSX, ठीक है। तो इस वजह से ये फाइल की जो एक्सटेंशन है हमारे पास XLSX है, यहाँ पे भी आप देख सकते हैं। और अगर मैं इसको जूम इन करके आपको दिखाऊं, सो here you go, यहाँ पे आप देख सकते हैं। और ये जो XLSX फाइल है इसके अंदर हम काम करने वाले हैं।
अब आपको भी पता है जब भी कोई data सेट आता है सबसे पहले आप उसके बारे में इंफॉर्मेशन लेते हैं कि ये data क्या है, इसमें कौन-कौन सी चीज़ें हैं, सो ऑन एंड सो फोर्थ। तो सबसे पहला काम आप क्या करते हैं, आप data को स्टार्ट से एंड तक एक दफ़ा एक्सप्लोर करते हैं कि data में क्या क्या है। तो मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ, कंट्रोल शिफ्ट दबा के एंड का बटन दबाता हूँ तो ये मेरे पास पूरा data सेट आ गया। एंड का button, control shift and end, तो ये पूरे का पूरा data मैंने सेलेक्ट कर लिया। अब data सेलेक्ट करने के साथ ही मैं कंट्रोल टी दबाऊंगा तो ये टेबुलेटेड फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगा, समथिंग लाइक दिस। ये हमने पह-, पिछले दिनों भी ये काम किया है। अब ये data सेट है क्या और इसमें कौन-कौन सी चीज़ें हम अभी देखने वाले हैं। सबसे पहले है पैसेंजर आईडी। सबसे पहले इसके पास जो इस data में जो चीज़ है वो है पैसेंजर्स की आईडी क्या है। फिर सर्वाइव्ड का कॉलम है कि टाइटैनिक में जो पैसेंजर्स थे वो बचे या नहीं बचे, अगर जीरो है तो सर्वाइव नहीं किए, अगर वन है तो ये सर्वाइव कर गए हैं। And this type of data is called binary data, या आप इसको ट्रू फॉल्स वाला data भी बोल सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे ये न्यूमेरिक data है। इसके बाद यहाँ पे पी क्लास का data. पी क्लास का मतलब यह है कि पैसेंजर क्लास कौन सी थी, फर्स्ट सेकंड एंड थर्ड, ये तीन चीजें इसके अंदर मौजूद है। फिर नाम हैं उन लोगों के जो टाइटैनिक में सवार हुए थे, सारे के सारे नाम जो हैं वो यहाँ पे आ गए हैं। फिर इसके बाद जो अगली चीज़ है, उनका जो जेंडर या सेक्स था वो मेल था या फीमेल था, वो यहाँ पे दिया हुआ है। और यहाँ पे एज लिखी है उनकी कि एज क्या थी उनकी जो सवार थे उसमें। सिबलिंग स्पाउस कितने थे, यानी कि वो जो लोग इस टाइटैनिक की कश्ती में सवार हुए थे उनके सिबलिंग या स्पाउस, यानी कि उनके बहन भाई या उनके जो स्पाउसेस हैं, यानी कि अगर मेल है तो उनकी वाइफ, अगर फीमेल है तो उनके हस्बैंड, वो साथ थे या नहीं थे, थे तो वो वन है, नहीं थे तो वो ज़ीरो है। अगर नंबर ऑफ, uh, सिबलिंग ज़्यादा है तो वो यहाँ पे लिखा हुआ है। फिर यहाँ पे पार्च का एक कॉलम है, इसका मतलब है कि पेरेंट या चिल्ड्रन, यानी कि जो सफ़र कर रहे हैं उनके साथ उनके पेरेंट्स थे या चिल्ड्रन थे, अगर थे तो उनके number of parents and children यहाँ पे लिखा हुआ है। ये उनकी टिकट नंबर है, टिकट के जो जो इन्फॉर्मेशन यहाँ पे मौजूद है वो सारी की सारी यहाँ पे लिखी गई है। फिर उनका फेयर है, फेयर का मतलब है कि कितना उन्होंने किराया पे किया था इन पाउंड्स या डॉलर भी हो सकता है। फिर उनका कैबिन है, कैबिन का नाम क्या था, ठीक है। फिर इसके बाद इम्बार्क्ड, इम्बार्क कहाँ से किए थे, ये तीन सिटीज के नेम है, वी विल सी दैट। तो ये इस तरीके से हमारे पास एक data सेट जो है वो आ चुका है। इसके अलावा टाइटैनिक का जो data है, अगर आप ऑनलाइन देखें, so there are many kind of data sets available. अगर मैं टाइटैनिक ये वाली CSV फाइल देखूं तो यहाँ पे आप देखें कि आपके पास मल्टीपल, गिटहब के ऊपर जाएं तो यहाँ पे आपके पास मल्टीपल columns हैं यहाँ पे, uh, other than the name and other column. तो मैं इसको भी यहाँ से डाउनलोड करता हूँ और इसका लिंक जो है ये भी आपको मैं चैट के अंदर प्रोवाइड कर देता हूँ, because we are going to embed these two data sets. मैं यहाँ पे इसे पेस्ट करता हूँ गिटहब के लिंक को भी, और मैं यहाँ पे डिस्कॉर्ड के अंदर भी इसको पेस्ट कर दी। अब ये वाला data सेट भी मैंने डाउनलोड कर लिया। मैं यहाँ से इस data को पकड़ता हूँ, पकड़ने के बाद मैं फोल्डर के अंदर जाके इसे यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। ऑफ कोर्स ये मेरे पास जो data सेट है टाइटैनिक का, इसे मैं साथ में लिख देता हूँ गिटहब अंडरस्कोर गिटहब।
अब मैं इसको ओपन करता हूँ क्योंकि ये CSV फाइल है तो मेरे पास ये कुछ इस तरीके से ओपन होगी। मैं इसको सेव एज करूँगा सेम उसी तरीके से और मैं यहाँ से Excel वर्कबुक के अंदर इसे सेव कर दूंगा ताकि ये जो फाइल है मेरे पास ये Excel वर्कबुक के साथ सेव हो जाए। ठीक है, अब ये मेरे पास data सेट है और ये मेरे पास दूसरा data सेट है। यहाँ से ऑफ कोर्स हम रखेंगे दूसरी फाइल Excel की, तो हमने यहाँ से ये Titanic गिटहब का data रख लिया। अब आप गौर करें जो दोनों में data सेट्स हैं, अगर इनमें number of rows and column same हुए तो हम, uh, sorry number of rows same हुए तो we can actually put this data in front of the other one और इसे ज्वाइन कर सकते हैं। अदरवाइज हम एक data सेट को लेके भी चल सकते हैं। अब यहाँ पे अगर मैं नंबर ऑफ रोज को काउंट करूं तो obviously I can just click from here, control shift दबा के नीचे जाऊंगा तो 891 रोज हैं, 891। अगर मैं टोटल देखूं तो 892 यहाँ पे दिखा रहा है, but we also have this survived column in it, तो यहाँ पे 892 है। अगर आप गौर करें ये है जी 892, लेकिन हमारे पास 891 टोटल रोज हैं। तो ये दूसरा data सेट है और इसका जो पहला data सेट था जिस पे हम काम कर रहे थे, जिसमें हमने काम स्टार्ट किया था, अगर हम उस data सेट पे जाएं तो यहाँ से पैसेंजर का data लेके अगर हम देखें तो ये टोटल 891 ही हमारे पास पैसेंजर आईडी है और उसी तरीके से ये भी हमारे पास data जो है वो मौजूद है। तो हमें कोई एक कॉलम ऐसा चाहिए जिसकी बेस पे हम इस पूरे के पूरे data को कंकैटिनेट कर सकें या इस पूरे के पूरे data को दूसरे data के साथ कंबाइन कर सकें। अगर आप गौर करें तो हमारे पास ना तो एक यूनिक आईडी यहाँ पे मौजूद है, जो नेम यहाँ पे मौजूद है वो दूसरे data में नहीं है, इस data में नेम्स ही नहीं है। इस data में अगर पी क्लास है तो यहाँ पे भी पी क्लास है, इस data में अगर सर्वाइव्ड है तो यहाँ पे भी सर्वाइव्ड है। ठीक है, सो अगर आप गौर करें तो हमारे पास कोई ऐसा यूनिक कॉलम नहीं है यहाँ पे जो इस data के साथ मैच कर रहा हो। ठीक है, लेकिन अगर आप ये गौर करें कि यहाँ पे फेयर जो है 7.25 से स्टार्ट हो रहा है, 7.25, 7.71, अम, 0.283, फिर 7.925, ये तकरीबन सेम सेम है। तो हम फेयर के कॉलम की बेस पे भी इसे ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आप गौर करें तो मैं अगर इस data को यहां से पूरे के पूरे data को यहां से मैं कॉपी करूं, कॉपी करूं और दूसरे data में जाके यहां पे अगर मैं पेस्ट कर दूं, so I think we can actually work on this data set. कैसे? अब आप अगर गौर करें ये फेयर का कॉलम था और यहाँ पे सर्वाइव्ड के कॉलम से आगे काम स्टार्ट हो रहा है, तो मैं इस फेयर के कॉलम को दूसरे फेयर के कॉलम के बिल्कुल बराबर ले जाता हूँ, just to check if there is any difference. और ये मैं विजुअली कर रहा हूँ, मैं कोई साइंस नहीं यहाँ पे लड़ा रहा, सिंपली विजुअली इसका काम कर रहा हूँ। मैं यहाँ पे इंसर्ट करता हूँ एक रो को, इंसर्ट करने के बाद यहाँ पे मैं फेयर का कॉलम ले आऊंगा, जो पहला फेयर है हमारे पास, ये वाला, इसको मैं कॉपी करता हूँ क्योंकि मैंने इसको बाद में रिमूव कर देना है, so that's why I am just copying and pasting here, sorry.
Can not be computed for the following reason. Okay, both are inside the table, so हम कट नहीं कर सकते, इसको हम कॉपी करना पड़ेगा। सो मैं यहाँ से कॉपी करता हूँ, लेट्स सी, यहाँ पे कॉलम के अंदर इसे पेस्ट करते हैं, अगेन वही चीज़। तो मैं इसको कंट्रोल टी दबा के we will try to finish this column as, let me see, थोड़ा सा इसको मैं जूम आउट करता हूँ, फॉर्मेट एज टेबल पे इसको पहले तो इसका फॉर्मेट चेंज करते हैं, and then I will take this column fare 8 and this column copy, I will add into another one. और यहाँ पे हम देखेंगे कि हमारे पास जो है ये दोनों जो हैं सेम सेम आ रहे हैं कि नहीं। तो मल्टीपल टाइम्स मैं इसको देखता हूँ, 161 पे देख लिया हमें रैंडम 5-7 वैल्यूज, ये भी बराबर है, ये वाला फेयर भी बराबर है, ये वाला भी बराबर है, ये वाला भी बराबर है, ये वाला भी बराबर है। तो इसका मतलब है कि हमारे पास तकरीबन सारे के सारे फेयर जो हैं वो बराबर आ रहे हैं। तो मैं एक चीज़ हमें क्लियर हो गई है कि एवरीथिंग इज फाइन। अगर हम इसी तरीके से इसको पेस्ट कर देते हैं तो हमारे पास data आ जाएगा। अब हमने क्या करना है, जो कॉलम दो दफ़ा आ रहे हैं इस जॉइंट के अंदर उन्हें हमने रिमूव करना है। अगर आप गौर करें तो हमारा जो नया data है वो यहाँ से स्टार्ट हो रहा है सर्वाइव्ड के कॉलम से, और इसके बाद पी क्लास आ रही है जो पहले मौजूद थी, सेक्स भी पहले मौजूद था, मेल एंड फीमेल, एज भी मौजूद थी, सिबलिंग स्पाउस भी, पेरेंट चिल्ड्रन भी, फेयर भी, एम्बार्क्ड भी मौजूद था, क्लास नहीं था। तो हम ये वाले कॉलम्स जो हैं इन्हें डिलीट करेंगे यहाँ से, या हम इन्हें हाइड कर देंगे, so that we can actually have an idea कि ये हमारे पास जितने भी columns हैं ये किस तरीके से मैनेज हम कर सकते हैं। लेट्स सी, मैं इनको डिलीट करता हूँ यहाँ से, ये वाले columns हमारे पास डिलीट हो गए। And then we have this class who man है कि वुमेन है, और जो पीछे नहीं था हमारे पास ये कैबन था, क्लास एंड हु नहीं था। फिर हमारे पास एडल्ट मेल नहीं था, डेक है हमारे पास, डेक नहीं है, कैबन है हमारे पास, डेक नहीं था, अलाइव एंड अलोन ये वाले कॉलम नहीं थे। तो इसका मतलब ये वाले जो columns हैं ये हमारे पिछले कॉलम के साथ ये मैच करते हैं। अब हम क्या करेंगे, जितना भी हमारा data है इसे, अ, दूसरी जगह पे ले जाएंगे। अच्छा, अब जितने भी हमने कॉलम डिलीट किए ये बेसिकली डुप्लीकेट हो रहे थे, और ये डुप्लीकेट columns को हम यहाँ से डिलीट कर देंगे। अब हमारे पास जो बचे हैं जनाबे वाला अलोन सेम columns बचे हैं, और हम अब क्या करेंगे, इन सारे columns को एनालाइज करेंगे। अब जो हमारे पास data है अगर गौर की जाए तो हमारे पास जो data है इस वक्त वो 19 columns हैं, 19 columns हैं और 891 रोज हैं। अगर मैं यहाँ से नीचे तक लेके जाऊँ 891 रोज हैं और हमारे पास 19 columns हैं। तो ये हमारे पास बेसिक एक data सेट जो है वो बन चुका है, और इस data सेट को अब हम देखने वाले हैं कि किस तरीके से हम मैनेज कर सकते हैं।
ठीक हो गया। यहाँ तक अगर आपको समझ आ गया तो please write down in the chat, ताकि, अ, हम फिर आगे चल सकें और देख सकें कि किस तरीके से हमारा जो data है वो काम कर रहा है। और यहाँ पे हमने क्या किया, बेसिकली अपना एक Titanic का फुल फ्लेज data सेट बनाया जो हमारे पास यहाँ पे हमें हेल्प आउट करेगा to understand the data set in a nicer way possible. Okay, अब हम अगला काम क्या कर सकते हैं, हम अगला काम ये कर सकते हैं कि हम इस data सेट को वन बाय वन columns पढ़ना स्टार्ट कर दें, या हम इस data सेट के अंदर डिफरेंट किस्म की रैंगलिंग करना स्टार्ट कर दें। सो रैंगलिंग क्या होती है, data को clean करने को रैंगलिंग बोला जाता है, और clean करने का जो काम है वो किस तरीके से होता है हम अभी देखेंगे। अच्छा, कुछ कॉन्सेप्ट्स मैं आपको यहाँ पे बता दूं कि जब भी आप data सेट को देखते हैं, वो Excel का data हो या किसी भी शीट का data हो, तो आपको कुछ कॉन्सेप्ट्स जो हैं अपने माइंड में रखने होते हैं। उनमें सबसे पहला कॉन्सेप्ट जो है वो ये है कि data के अंदर डिफरेंट किस्म की चीज़ें जो आपने देखनी होती हैं। सबसे पहली चीज़ क्या होती है, missing values. Missing values का मतलब होता है कि खाली डब्बे कहाँ पे आ रहे हैं। जैसे ये वाला एक खाली डब्बा आया है, ठीक है, जैसे इस तरह के और भी खाली डब्बे आ रहे हैं। अब इसका तरीकाकार क्या है, मैं इसको टेबुलेटेड फॉर्म में अगर रहने दूं, ठीक है, और यहाँ पे अगर आप चेक करें एज के कॉलम में, मैं यहाँ पे जाके सिलेक्ट के अंदर जाके मैं सिर्फ और सिर्फ ये देखूंगा कि ब्लैंक्स हैं कि नहीं। यहाँ पे भी ब्लैंक्स मौजूद है, ठीक है, और अगर आप चेक करें तो हमारे पास फेयर के अंदर भी यहाँ पे ब्लैंक्स कोई नहीं है, और हमारे पास कैबिन के अंदर ब्लैंक्स मौजूद हैं। अगर गौर करें ब्लैंक्स जो हैं ये बेसिकली missing values होती हैं, यहाँ पे ब्लैंक्स मौजूद हैं और इसके अलावा बाकी कई, अ, जगहों पे भी ब्लैंक्स मौजूद हैं। तो पहला काम यह है कि हमें ये चेक करना है कि ब्लैंक्स को किस तरीके से हम फाइंड करेंगे। पहले हम फाइंड करेंगे, फिर हम उन ब्लैंक्स को एनालाइज करके फिल करेंगे, या हम देखेंगे कि किस तरीके से उन ब्लैंक्स को हम मेंटेन कर सकते हैं। यहाँ पे एक बात याद रखें कि जब भी ब्लैंक्स की बात आती है, missing values की बात आती है, DataScience में ये बहुत इंपॉर्टेंट टर्मिनोलॉजी है। ब्लैंक्स को हम ब्लैंक्स भी बोलते हैं, एम्प्टी एम्प्टी सेल्स भी बोलते हैं Excel में, हम इसको not a number भी बोलते हैं, जैसे नैंस बोला जाता है, N A N value, N A N values भी बोला जाता है, इसे नल वैल्यू भी बोला जाता है, और इसी तरीके से इसके कई और नाम भी हैं। तो missing values के कई और नामों की वजह से भी इन्हें जाना जाता है, लेकिन बेसिकली इसको missing values ही कहा जाता है। अब आप क्या करेंगे, यहां से कंट्रोल शिफ्ट दबा के एंड दबाता हूं, मैंने ये सारे के सारी चीजें सिलेक्ट कर ली। अब मैंने क्या करना है, फाइंड एंड सेलेक्ट पे जाना है, होम में जाने के बाद फाइंड एंड सेलेक्ट में, और यहां से आप देख सकते हैं कि आप यहां से मल्टीपल चीजों को सिलेक्ट कर सकते हैं। तो मैं क्या करूंगा, गो टू स्पेशल, यहां पे जाऊंगा। गो टू स्पेशल में जाने के बाद आप यहां पे देख सकते हैं कि आपके पास सिर्फ और सिर्फ सिलेक्टेड ब्लैंक्स भी कर सकते हैं, करंट रीजन भी, एरे भी और बाकी चीजों भी। मैं ब्लैंक्स पे क्लिक करता हूं, ओके करता हूं। अब मेरे पास क्या हुआ है, जहां जहां पे ब्लैंक्स हैं वो सारे के सारे ब्लैंक सेलेक्ट हो गए।
ठीक है, मैं इनको हाईलाइट कर देता हूँ। So this is the best, मैं कहता हूँ देसी टोटका तरीका टू फाइंड ब्लैंक्स। और यहीं से आपको समझ आ जानी कि ब्लैंक्स आपके पूरे data में कहाँ कहाँ पे मौजूद हैं या नल वैल्यूज कहाँ कहाँ पे मौजूद हैं। ठीक है, अगेन वही काम मैं करता हूँ, आपको दोबारा से बता देता हूँ कि मैं पूरा data सेलेक्ट करता हूँ। यहाँ पे क्लिक करने के बाद कंट्रोल शिफ्ट एंड का बटन दबाऊंगा, जो मैंने शॉर्टकट्स आपको सिखाए हैं। फाइंड एंड सेलेक्ट पे जाएंगे हम, यहाँ पे जाने के बाद गो टू स्पेशल पे जाएंगे और यहाँ पे जाने के बाद हम यहाँ से ब्लैंक्स को सिलेक्ट कर लेंगे लाइक दिस। और ऐसे आपके पास ब्लैंक्स सारे सिलेक्ट हो गए हैं। अगर आप गौर करें, सिलेक्ट होने के बाद आप इनका कलर चेंज कर देंगे, जैसे मैंने येलो किया था, अब मैं इसको रेड कर देता हूँ। तो ये जितना भी रेड कलर यहाँ पे शो हो रहा है, these are, these are all blanks. ठीक है, यहाँ तक क्लियर हो गया आपको। अब आप एक बात पे गौर करें कि हमारे पास जो ब्लैंक की वैल्यू है वो कैबिन और डेक में बहुत ज्यादा है, यानी कि पूरे के पूरे कॉलम ही भरे पड़े हैं। चेक करें, ठीक है, ये देखें आया नजर। और दूसरी जगह पे हमारे पास एज के कॉलम में ब्लैंक्स हैं और इसमें ज्यादा ब्लैंक्स नहीं है, मतलब बहुत कम ब्लैंक्स हैं एज के कॉलम में। ठीक है, अब एक रूल होता है, वो रूल ये है कि जब भी आप कभी, जब भी कभी आप एक न्यूमेरिक कॉलम को, यहां से अगर मैं देखूं, ये एक न्यूमेरिक कॉलम है, एज का कॉलम, पहले इसको हम स्टडी करते हैं। इस कॉलम के अंदर हमारे पास ब्लैंक्स जो हैं वो अगर बहुत कम हों, यानी कि 10% हों या 15% या 5% या 2% आउट ऑफ टोटल वैल्यूज, तो आप उन्हें रिप्लेस करते हैं। अगर आपके न्यूमेरिक या categorical कॉलम में मोर देन 50% या अराउंड 50% आपके पास columns में, columns में ब्लैंक वैल्यूज हों, तो आप उन्हें रिमूव कर देते हैं। ठीक है, columns को ही निकाल देते हैं। या आप क्या करते हैं, यहाँ पे कुछ ऐसा लिख देते हैं जो मोस्ट कॉमन हो। अब हमारे पास एज का कॉलम है, एज के कॉलम के अंदर ये ब्लैंक्स मौजूद हैं। अगर मैं यहाँ पे data में जाऊं, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारे पास मल्टीपल किस्म के यहाँ पे फंक्शंस मौजूद होते हैं। We can use those functions, queries and connection में भी जा सकते हैं, and then we can do a lot of things. अगर क्यूरीज एंड कनेक्शन में जाएं, इसका मतलब है कि हमें power query की ऑप्शन को ओपन करना पड़ेगा टू रन दिस एनालिसिस जो हम कर रहे हैं। ठीक है, और उसके लिए हमें data को इंपोर्ट करना पड़ेगा power query के through, and then we can do multiple tasks. समझ आई बात की? और वो करने के लिए आपको power query के थ्रू एक वर्कबुक से भी data ले सकते हैं, and you can take data from any other things as well. और आप यहाँ से रिफ्रेश करके और बाकी काम करके पूरे का पूरा data जो है वो एनालाइज करके उसको फॉर्मेट भी कर सकते हैं और चीज़ों को मेंटेन भी कर सकते हैं।
दूसरा तरीकाकार ये होता है कि आपके पास जो यहाँ पे जितने भी फंक्शंस मौजूद हैं, से फॉर एग्जांपल ये data validation, circle invalid data, clear validation, what if analysis and there are many other analysis, advance tab पे जाएंगे वहाँ पे एनालिसिस मौजूद है, आप इनके थ्रू भी काम कर सकते हैं। लेकिन जो तरीकाकार मैं आपको बताने वाला हूँ वो बहुत आसान है। उससे भी पहले जो आप फिल वाले फंक्शन से या बाकी फंक्शन से काम करते हैं, उससे भी पहले एक देसी तरीका ये है कि जब आपके पास कोई भी एक कॉलम है, जैसे ये वाला कॉलम है, इसके अंदर ये मिसिंग वैल्यूज मौजूद हैं, ये एज वाले कॉलम के अंदर, तो आप इसको पूरी एज का जो एवरेज है उसके साथ रिप्लेस कर देते हैं। यानी कि जहां जहां पे ये मिसिंग वैल्यूज हैं उसे वो एज की एवरेज के साथ रिप्लेस कर देते हैं। ठीक है, यानी कि एज की एवरेज क्या है, अगर मैं इस कॉलम से देखूं तो ये मेरे पास सेल की जो लोकेशन है वो मेरे पास क्या है, अगर मैं यहाँ पे क्लिक करूं, यहाँ पे सेल की लोकेशन है एफ टू, ये लोकेशन आपके पास आ रही होती है। एफ टू से लेके यहाँ पे ये कॉलम की लोकेशन है F eighteen eight ninety two, F two से एफ एट नाइनटी टू की जो वैल्यू है उसके साथ हम इसे रिप्लेस कर देते हैं। वो कैसे करेंगे ये देखिएगा। यहाँ पे मैं फॉर्मूला लिखूंगा, मैं इसको थोड़ा सा जूम इन और कर लेता हूँ। यहाँ पे लिखूंगा इक्वल टू एवरेज, लिखने के बाद F two colon F eight ninety two, यानी कि उसकी पूरी एवरेज के साथ उसने हमने रिप्लेस कर दिया। ठीक है, अब इसको मैं एफ फोर लगा के लॉक भी करूंगा। ये लॉक हो गया, कॉलम भी और रो भी। ये जो एफ फोर का बटन मैंने दबाया इससे लॉक हो गया, यानी कि ये जो फॉर्मूला मैं लगाऊंगा ये जहां भी मैं पेस्ट करूंगा ये फॉर्मूला ऐसे ही रहेगा। और जैसे ही मैं इसको पेस्ट करता हूं सो you can see कि इसकी एवरेज हमारे पास आ जाएगी। लेकिन मसला ये आता है जब मैं इस पर क्लिक करता हूं, let me show you again, जब भी ये मैं फॉर्मूला लगाता हूं, मैं इसमें से दोबारा से आपको ये फॉर्मूला लगा के दिखाता हूं, एक एरर आपके सामने आएगी, average F two colon F eight ninety two bracket one, let me see, not like this, बल्कि इसके एंड पे पहले जाते हैं, वैल्यूज की एवरेज पहले निकाल के देखते हैं। एरर अब दोबारा से नहीं आ रही, so we will just go here equal to average और एवरेज, और मैं क्या करूँगा यहाँ से रेंज पूरी सिलेक्ट कर लूँगा, जस्ट फॉर दिस सेक कि हो सकता है फॉर्मूला गलत हम लगा रहे हो, तो मैं यहाँ से पूरा एवरेज सेलेक्ट कर लूँगा।
और इसे बंद कर दूंगा ब्रैकेट को। सो ये हमारे पास ऑन एन एवरेज एक चीज़ बनती है। आप इस तरीके से भी एवरेज निकाल सकते हैं कि आप पूरे के पूरे एज के कॉलम को ही रख लें इसमें, ठीक है। सो ये भी एक तरीका है। मैं क्या करता हूँ, अब ये वाली फॉर्मूले को यहाँ पे पेस्ट करता जाता हूँ। ये वाली एरर आ रही थी, There are one or more circular references where the formula refers to its own cell and either directly or indirectly. तो ये प्रॉब्लम कर सकता है। मैं इसको ओके करता हूँ, कोई मसला नहीं है, मैंने कहा अब कोई प्रॉब्लम नहीं होती। या मैं ऐसे लिख देता हूँ उनतीस इशारिया छः नौ नौ, या मैं इसको राउंड ऑफ कर दूंगा तीस पे, या उनतीस या तीस पे। तो मैं क्या करता हूँ यहाँ पे बेसिकली मुझे पता लग गया कि मेरे पास ऑन एन एवरेज जो वैल्यू है वो उनतीस या तीस है, तो मैं सेल को उनतीस के साथ रिप्लेस कर देता हूँ जितने भी मिसिंग सेल हैं। अब इसका एक तरीका ये है कि मिसिंग सेल्स को या हम नल वैल्यूज को उनतीस या तीस के साथ रिप्लेस करते हैं, ठीक है। अब उसका तरीकाकार क्या होता है कि पहले मैं कहीं पे जो उनतीस या तीस लिखा हुआ है उसे कॉपी कर लूं, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल मैं यहां से, यहां से ये जो मेरे पास उनतीस लिखा हुआ है मैंने इसे कर लिया कॉपी, ठीक है। कॉपी करने के बाद मैं सेल पे गया, यहाँ पे होम पे गया, find and select, go to special, blanks, okay. ये मेरे पास सेलेक्ट हो गए सारे के सारे जितने भी सेल थे मेरे पास, ठीक है। अब एक तरीकाकार ये है कि इन सेल्स के अंदर आप पेस्ट कर दें, which will be like this. और अगर आप गौर करें सारे के सारे सेल्स में मेरे पास उनतीस आ गए। सिंपल, बहुत आसान तरीका। और आप चेक करें हर जगह पे उनतीस जो है वो सेव हो चुका है, ठीक है। ये चेक करें जितने भी हमारे पास मिसिंग कॉलम थे, ठीक है। वही चीज कि उनतीस को मैंने पहले कॉपी किया, कॉपी करने के बाद मैं इसको अंडू करता हूं ताकि आपको दोबारा समझा सकूं। एक जगह पे मैंने उनतीस लिखा, उसे कॉपी कर लिया, ठीक है। लाइक यहां पे मैंने लिखा उनतीस, उनतीस लिखने के बाद इसे कर लिया मैंने कॉपी, और बाकायदा इसको मैं नंबर फॉर्मेट में कॉपी करूंगा ताकि ये जो सेल है इसका फॉर्मेट मेरे पास नंबर वाला रहे। उनतीस क्योंकि एवरेज है, ये अभी मैं थोड़ी देर पहले बता के हटा हूं कि एज के कॉलम का एवरेज उनतीस है। तो हम क्या करते हैं, एवरेज का मतलब ये है कि सेंट्रल टेंडेंसी, यानी कि जहां पे मोस्ट कॉमन वैल्यूज हैं उसको सेंटर बोलते हैं। Centre of this column is twenty nine, ठीक है। इसका मीडियन भी हो सकता है, यानी कि जो मैंने अभी एवरेज ली थी, आप एवरेज की बजाय इसका मीडियन भी ले सकते हैं। एज के कॉलम की मैंने एवरेज ली थी समथिंग लाइक दिस, सी, ये थी एवरेज हमारे पास 29.79, या तो हम ये ले सकते हैं, वरना यहाँ पे मीडियन भी लिख सकते हैं, मीडियन हम वो भी ले सकते हैं विच विल बी 28, ठीक है। तो मैंने दोनों का एवरेज और मीडियन का जो सेंट्रल टेंडेंसी होती है data की, जो मैंने पिछले दिनों आपको पढ़ाया है और स्टैट के लेक्चर में भी आपको समझाई है चीज़ें, उसकी बेस पे यहाँ पे मैंने 29 राउंड एवरेज लिख लिया। तो मैं इसको कॉपी किया है, कॉपी करने के बाद अब अगला काम आपको बताता हूँ। यहाँ पे आपने एज के कॉलम को सिलेक्ट करना है, go to find and select, go to go special, यहाँ से ब्लैंक सेलेक्ट करने के बाद अब आपके पास सिर्फ जो कॉलम, कॉलम में सेल सेलेक्ट हुए हैं वो ब्लैंक्स हैं। यहाँ पे मैं कंट्रोल वी कर दूंगा तो हर जगह पे 29 पेस्ट हो जाएगा जहां जहां पे ब्लैंक सेल थे। And now we don't have any blank cell here. कैसे मुझे पता है, मैं भी आपको दिखा देता हूँ। अब दूसरा तरीका ब्लैंक सेल को फाइंड आउट करने का मैं आपको बताता हूँ। एवरेज अभी चेंज नहीं होगी क्योंकि आप इसको ऑन एन एवरेज 29 लिख रहे हैं। अगर चेंज होती भी है इसका मतलब आपकी मैनिपुलेशन के बाद चेंज हुई है, so you don't need to change that. अब आपने एज के कॉलम को सिलेक्ट करना है। एज के कॉलम को सिलेक्ट करने के बाद कंडीशनल फॉर्मेटिंग में जाना है। कंडीशनल फॉर्मेटिंग में जाने के बाद आपने करना है हाईलाइट करना है वो वाले सेल्स जहां पे इक्वल टू हो कोई एक वैल्यू आप लिख दें, या आप इसको सिंपली ओके भी करेंगे। Sir let me see, not like that, conditional formatting and highlighting rules, more rules. यहां पे हमने देखना है, यहां पे हमने ब्लैंक का एक रूल है वो देखना है, highlighting cell rules and then blank. Let me see, highlighting cell rules equal to text contain data occurring, duplicate values, more results. Let me find format cells based on the values, format cells that contain ranked values above or below average. I think they have removed that function here. Yes, so this is no more an option. तो हमारे पास find and select वाला जो रूल है वही काम करेगा। Before that they had a rule here जहां पे आप ब्लैंक को फाइंड आउट कर सकते थे। I don't want to teach you another rule, लेकिन let me see, yeah, we don't have that anymore. खैर, तो आप सेल्स यहाँ से सिलेक्ट करके भी ब्लैंक को देख सकते हैं। और अभी मैं दोबारा से ये काम करता हूँ, go to special, blanks, okay, and there is no cell found. तो इसमें से हमने रिमूव कर दिया, हमारे पास कोई सेल नहीं है। सेकंड हम आते हैं कैबिन वाले कॉलम पे। कैबिन वाले कॉलम में जो हमारे पास ब्लैंक्स हैं वो टोटल कितने हैं वो देखते हैं। गो टू स्पेशल करेंगे, ब्लैंक्स करेंगे, ये हमारे पास सेल सेलेक्ट हो गए हैं। और जो इस वक्त हमारे पास सेल सेलेक्टेड हैं, दो सेल्स आर ब्लैंक सेल्स, ठीक है। और इन सेल्स के अंदर हम कुछ भी लिख सकते हैं। दूसरा तरीका ये है कि हम फाइंड एंड सेलेक्ट पे जाएं, गो टू स्पेशल पे जाएं और यहाँ पे आप चेक करें, बजाय इसके कि आप ब्लैंक्स को सिलेक्ट करें, you can select visible cells या other data cells in this formula. For example अगर मैं कांस्टेंट पे क्लिक करता हूं तो मैं ओके करूंगा। अब मेरे पास वो वाले सेल सेलेक्ट हुए हैं जो ब्लैंक्स नहीं है, ब्लैंक्स के बगैर हैं, ठीक है। So you can select both kind of cells. लेकिन अगर आप गौर करें हमारे पास यहाँ पे अब इनको अगर हमें फिल्टर करें due to cells like this जो कलर की बेस पे हैं, तो ये हमारे पास सारे के सारे ब्लैंक सेल्स आ गए। अब जो हमारे पास ब्लैंक सेल्स हैं those are this many, और अगर आप गौर करें हमारे पास तकरीबन 688 ब्लैंक सेल हैं। यहाँ पे देखें 688 ब्लैंक सेल हैं और 891 में से अगर 688 की परसेंटेज निकाली जाए तो क्या बनेगी, मैं यहाँ पे आपको निकाल के दिखाता हूँ। Equal to eight ninety one, sorry 688 divided by 891, तो ये आपके पास 77%, अगर आप इसको परसेंट में चेंज करें तो 77% ब्लैंक सेल हैं इसके अंदर, 77%, और सेम यही वाले 77% डेक के अंदर भी है। सो इन दोनों में 77% सेल्स मौजूद हैं। इस वजह से मैं डायरेक्टली इनको रिमूव कर दूंगा क्योंकि ब्लैंक सेल्स को हम इंप्यूट कर ही नहीं सकते। अगर हम इंप्यूट करेंगे तो ये हमारे लिए मसला क्रिएट करेंगे, ठीक है। सो हमारे पास ये 77% इस वजह से डेक और कैबिन को मैं यहाँ से रिमूव कर देता हूँ ताकि हमारे पास कोई इशू बचे ही ना, ठीक है। सो ये एक तरीकाकार होता है जब आप डील करते हैं बड़े data सेट से। ऑफ कोर्स अगर ये data सेट आप इस तरीके से रखेंगे तो आपको पता होना चाहिए कि डेक की इंफॉर्मेशन हमारे लिए इंपॉर्टेंट है या नहीं। तो मेरे ख्याल से इंपॉर्टेंट नहीं थी, मैंने इस वजह से रिमूव कर दिया। अब अगेन मैं वही काम करूंगा, पूरे data सेट में ब्लैंक सेल्स को फाइंड आउट करने की कोशिश करूंगा and then we will see कि अगर हमारे पास ब्लैंक सेल्स मौजूद हैं या नहीं। So first I will just click at the last cell, यहाँ पे कंट्रोल शिफ्ट होम दबाऊंगा, go to find special blanks, okay, and here we have few. Embark town के अंदर है एक और दो है मेरे ख्याल से इसमें एम्बार्क्ड टाउन के अंदर। सो हम यहाँ पे एक काम करेंगे, एम्बार्क्ड टाउन जो है या एम्बार्क्ड जो है इसके अंदर ये ब्लैंक्स मौजूद हैं, हम सिर्फ ब्लैंक्स को सिलेक्ट कर लेते हैं। सो ये देखें ये सिर्फ दो सेल्स हैं। अब अगर बहुत कम सेल्स हों इनको इंप्यूट करने की जरूरत नहीं है। क्यों? इसका मतलब यह है कि Titanic के ये जो दो पैसेंजर हैं, ये जो दो पैसेंजर हैं जिसमें से एक का नाम मिस एमिली है और मिसेस जॉर्ज नेल्सन है, इन दोनों का पता ही नहीं है कि कहां से ये सवार हुए थे Titanic के ऊपर, ठीक है। अब इसका एक तरीकाकार ये है कि अगर ये न्यूमेरिक वैल्यू है तो मीन या मीडियन के साथ हम करेंगे रिप्लेस, अगर न्यूमेरिक है तो हम इसको करेंगे मीन यानी कि एवरेज या मीडियन के साथ रिप्लेस, और अगर ये categorical है जैसा कि ये है तो हम इसको मॉड के साथ रिप्लेस कर देंगे, यानी कि मोस्ट अकरिंग वैल्यू, ठीक है, मोस्ट फ्रीक्वेंट वैल्यू के साथ इसे रिप्लेस कर देंगे। तीसरा तरीकाकार ये है कि अगर ये लेस देन मैं इसे बोलता हूँ कि 5% है एक क्राइटेरिया के मुताबिक, 10 भी हो सकता है। इसे आप रिमूव भी कर सकते हैं पूरी की पूरी रो को, पूरी की पूरी रो को, यानी कि ये दो रिकॉर्ड्स आप निकाल सकते हैं। दूसरा ये होता है कि अगर ये आपके पास मॉड इसका आ जाए तो आप इन दो वैल्यूज को फिल कर देते हैं उस मॉड से। मॉड क्या है मैं अभी आपको बताता हूँ। पहले हम यहाँ से बाकी सेल्स जो हैं उन्हें लेके आते हैं, ओके करते हैं, और यहाँ पे एम्बार्क्ड के एंड पे अगर हम जाएं, यहाँ पे हम लिख सकते हैं इक्वल टू, यहाँ पे लिखेंगे मॉड, और मॉडुलस क्या होता है, ये बेसिकली आपकी मोस्ट फ्रीक्वेंट वैल्यू को चेक करता है कि किस तरीके से वो पाई जाती है, ठीक है। मॉड के अंदर जाने के बाद हम कॉलम का साइन लगाते हैं और ये बेसिकली एक नया जो है वो सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन आपके पास आ जाता है कि आप यहाँ पे पूरे के पूरे कॉलम को लिखते हैं बजाय रेंज देने के। स्क्वायर ब्रैकेट को ऑन करें, यहाँ से आप एम्बार्क टाउन जो है इसको सिलेक्ट करें, सिलेक्ट करने के बाद स्क्वायर ब्रैकेट बंद करें और ब्रैकेट को बंद करके एंटर दबा दें, तो आपके पास यहाँ पे वैल्यू आ जाएगी कि कौन सा मॉड आपके पास इस वक्त मौजूद है, और आप यहीं से देख सकते हैं कि आपके पास मॉड की वैल्यू आ रही है कि नहीं आ रही। एंड यूजुअली ये भी होता है कि एम्बार्क टाउन के अंदर क्योंकि यहाँ पे मिसिंग वैल्यूज मौजूद हैं तो हो सकता है कि आपके पास मॉड आए ही ना, ठीक है। सो इसका तरीकाकार क्या है, फिर हम इसको कैसे हैंडल करते हैं, वी विल सी दैट। यहाँ से हम ब्लैंक्स को अनसेलेक्ट करते हैं, ओके करते हैं। यहाँ पे मैं दोबारा से वो फॉर्मूला लिखने की कोशिश करता हूँ एंड होपफुली ये काम कर जाएगा। नहीं काम करता then we will see another thing. Let's see, mod bracket open और embarked underscore town square bracket बंद, छोटी ब्रैकेट बंद, ओके। ये स्पेलिंग तो नहीं गलत हो रही, लेट मी सी, कोई स्पेलिंग गलत है। हाँ। अच्छा, एक जो काम मैंने नहीं किया स्टार्ट में, that is totally my mistake, मैंने फर्स्ट कॉलम को व्यू में जाके फ्रीज नहीं किया। व्यू में जाके I didn't actually froze this column. Let me see, home के अंदर है, set draw, yes, now it's coming up embark town and not embark town, क्योंकि ये टेबुलेटेड फॉर्म में है तो ये ऑटोमेटिकली ऊपर मेरे पास शो होगा। इसको यहाँ पे मैं ओके इक्वल टू मॉड, यहाँ से हम नंबर ऐड करेंगे और एम्बार्क टाउन ब्रैकेट बंद, छोटे ब्रैकेट बंद। तो भाई अब क्या मसला है, embark underscore town, this shouldn't be like that.
यहीं से ये फार्मूला कॉपी करते हैं पहले, copy, I see, I see, I see, I see, I see, now I can understand that. इसको पहले पढ़ते हैं। To move the chain और moving formula in different cells to calculate incorrectly. Okay, now I got it. यहाँ पे जाते हैं जी टेबल डिज़ाइन में और यहाँ पे टोटल रो एक ऐड करते हैं एट द एंड, बल्कि इसका एक और तरीका है हमारे पास। सॉरी गाइस, क्योंकि जब लाइव कर रहे होते हैं ना काम तो ऐसे मसले मसाइल आते ही हैं, आपने परेशान नहीं होना। यहाँ से हम सेलेक्ट कर लेते हैं सभी को एंड, uh, फिल्टर्स मैं बंद कर देता हूँ। फिल्टर्स बंद करने के बाद इसे थोड़ा सा जूम आउट करता हूँ। एट द एंड हम चले जाते हैं और, uh, यहाँ पे जाने के बाद कंट्रोल क्यू प्रेस करता हूँ। टोटल्स की रो हम ऐड करते हैं और काउंट की एट द एंड हम रो ऐड कर सकते हैं, चार्ट्स की भी कर सकते हैं, not this one, we have to go to embark down, ये वाला टोटल नीचे को चले जाते हैं, control Q, control Q, totals and count, let's see, not this one, not like that. इसका एक और तरीका हम फाइंड आउट कर लेते हैं। काउंट इफ का फंक्शन यूज करते हैं और यहाँ पे हम ये वाली रेंज दे देते हैं, यहाँ से स्टार्ट करके यहाँ तक ये रेंज दे देते हैं काउंट इफ का फंक्शन यूज करके, और क्राइटेरिया रख देते हैं कि अगर इसमें क्वींसटाउन लिखा है, ब्रैकेट बंद करते हैं, तो ये हमारे पास 77 दफ़ा लिखा हुआ है, ठीक है, लाइक दिस। और अगर इसी को हम नीचे लाएं 3 दफ़ा, अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे क्वींसटाउन्स की बजाय हम शेबोर्ग लिख देते हैं 168 टाइम, और यहाँ पे हम लिख देते हैं साउथहैम्पटन। तो ये हमारे पास वैल्यूज आ गई कि तीनों हमारे पास कितनी कितनी क्वांटिटी में है। तो यहाँ से हमें पता चल रहा है कि साउथहैम्पटन जो है वो मोस्ट कॉमन वैल्यू है, इस वजह से हम मिसिंग वैल्यूज को साउथहैम्पटन के साथ रिप्लेस कर देंगे, ठीक है। काउंट का भी वही मतलब होता है कि आपने किस तरीके से मॉड निकालना है। तो कहने का मकसद यह है कि एट द एंड हम साउथहैम्पटन, साउथहैम्पटन्स के साथ इसको रिप्लेस कर देंगे if we need another column in that one. So मैं यहाँ पे फिल्टर ऑन करता हूँ, मिसिंग वैल्यूज को मैं यहाँ से हाईलाइट कर लेता हूँ और यहाँ पे एस लिखूंगा, यहाँ पे भी एस, यहाँ पे मैं साउथहैम्पटन लिखूंगा, और यहाँ पे नीचे भी मैं साउथ हैम्पटन लिखूंगा। तो इनके मैं रेड सेल्स को ख़त्म कर दूंगा and this is how you can actually know कि आपकी ये वाली मिसिंग वैल्यूज जो हैं वो भी सही हो गई हैं। अब मैं क्या करता हूँ, फिल्टर को ख़त्म कर देता हूँ and now we don't have any missing value. तो ये तरीका कार है बेसिकली मिसिंग वैल्यू को ख़त्म करने का। यूजुअली जब आप टेबल में काम, टेबल में काम कर रहे होते हैं तो अक्सर औकात आपके जो फॉर्मूले हैं वो नहीं चलते। उसकी रीज़न ये होती है कि you need to mention the table name inside the formula, जो मैंने मेंशन नहीं किया था, जो मेरी गलती थी, and then I actually worked into it. Of course उसका तरीकाकार ये होता है कि आप टेबल वन कह के उसको नाम दे दें और फिर एम्बार्क टाउन लिखें। जैसे मैं यहाँ पे लिखता हूँ for example equal to mod, mod लिखने के बाद यहाँ पे टेबल वन लिख देते हैं और टेबल वन अब सेलेक्ट हो गया। अब इसके अंदर जाके मैं टेबल वन का जो कॉलम है उसे लिख देता हूँ। से फॉर एग्जांपल मैंने एम्बार्क टाउन लिखना था, मैं इसे लिख के स्क्वायर ब्रैकेट बंद, ये ब्रैकेट बंद, तो मेरे पास यहाँ पे उसकी वैल्यू आ जाएगी मॉड की। लेकिन यूजुअली ये न्यूमेरिक वैल्यू के साथ होता है और अक्सर औकात आपके पास ये फ्रीक्वेंट वैल्यू जो है वो नहीं आती because it's this formula was actually deprecated due to Office Excel 2007। बहरहाल ये हमारे पास इस तरीके से, अ, डिफरेंट वैल्यूज जो हमारे पास आ गई। अब हमारा जो data है वो फाइनल हो चुका है, यहाँ पे मिसिंग वैल्यू से पाक हो चुका है data आपका, ठीक है। जैसे आपके पास data जो है वो मिसिंग वैल्यू से पाक हो चुका है, अब हमने दूसरा काम देखना होता है, वो ये होता है कि आपके पास कोई डुप्लीकेटेड वैल्यू ना हो। डुप्लीकेटेड का मतलब ये है कि आपके पास पूरे कॉलम के अंदर या पूरे data के अंदर कोई, कोई वैल्यू दो दफा तो नहीं आ रही, ठीक है, वो हमने फाइंड आउट करनी है। अब डुप्लीकेशन कैसे फाइंड आउट की जाती है, आपने कोई यूनिक वैल्यूज देखनी है। फॉर एग्जाम्पल नाम दो दफा हो ही नहीं सकता। अगर दो दफा नाम, नाम है यहाँ पे तो इसका मतलब ये है कि कोई तो मसला है। तो आप नेम में जाके, ठीक है, अच्छा पहला काम तो ये करते हैं, आप सिंपली सारे के सारे data को ऐसे ही रहने देते हैं, data पे चले जाते हैं, ठीक है, और आप यहाँ पे जाके रिमूव duplicates पे क्लिक कर देते हैं, समथिंग लाइक दिस, ठीक है। और यहाँ पे अगर सारी की सारी रोज में डुप्लीकेट हो तो वो ऑटोमेटिकली रिमूव हो जाते हैं, ठीक है। फ्रॉम हियर रिमूव duplicates, मैं ओके करता हूं तो मेरे पास कोई भी डुप्लीकेट वैल्यू यहाँ पे मौजूद ही नहीं है। That means we are good to go, हमारे पास कोई भी डुप्लीकेट वैल्यू नहीं है, ठीक है। सो हमारे पास ना तो डुप्लीकेट वैल्यू है ना कोई और इशू है। दूसरा तरीका कंडीशनल फॉर्मेटिंग में जाने का, हाईलाइट वैल्यूज में जाके डुप्लीकेट वैल्यूज को हाईलाइट कर दें और उनको मैं रेड फिल कर देता हूँ हाईलाइटेड वैल्यू को, और मुझे लगता है कि मेरे पास अभी भी कोई डुप्लीकेट वैल्यू नहीं है। अगर मैं गौर करूँ तो मेरा कोई भी सेल जो है वो रेड हाईलाइट नहीं हुआ यहाँ पे, ठीक है। तो इसका मतलब ये कंडीशनल फॉर्मिंग जो फॉर्मेटिंग हमने जो लगाई थी उसको मैं रिमूव भी कर देता हूँ यहाँ से। सो हमारे पास डुप्लीकेट वैल्यू यहाँ पे कोई भी नहीं है। यहाँ तक आपको क्लियर हो गया कि डुप्लीकेट वैल्यू हमारे पास कोई भी नहीं है। इसके अलावा हमारे पास एक और काम होता है, और वो ये होता है कि हम किसी भी data को transform भी कर सकते हैं, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल ये मेरे पास एज है, एज का कॉलम है, ठीक है। एज के कॉलम के अंदर हमारे पास डिफरेंट किस्म के बच्चे भी हैं, बूढ़े भी हैं और बाकी लोग भी हैं। हम इस data को transform भी कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल एज के कॉलम को अगर मैं न्यूमेरिक के अंदर कन्वर्ट करूं, यहाँ से नंबर के अंदर, एंड देन इनको हमने नंबर के अंदर कन्वर्ट कर दिया, and then we can actually see कि हमारी रेंज क्या चल रही है इसके एज के कॉलम की। इसका एक तरीका ये है कि आप data को विजुअलाइज करके देख लें, ठीक है। दूसरा तरीका ये होता है कि आप data को डिस्ट्रीब्यूशन की तरफ कन्वर्ट करके देख लें। वो कैसा तरीका होता है मैं भी आपको दिखाता हूँ कि यहाँ पे इंसर्ट में जाएं, इंसर्ट में जाने के बाद रिकमेंडेड चार्ट पे क्लिक करें तो ऑटोमेटिकली आपके पास data चार्ट्स आ जाएंगे। तो मैं किसी भी एक चार्ट पे क्लिक करता हूँ एंड here you go. ये आपके पास बेसिकली एक data चार्ट है कि किस तरीके से कौन सी एज कहाँ तक एग्जिस्ट कर रही है, ठीक है। And this is how you can actually see कि आपका data किस तरीके से नजर आ रहा है। दूसरा तरीका ये होता है कि आप यहीं पे फिल्टर लगाएं, फिल्टर लगाने के बाद आप यहाँ से अंदाजा लगा सकते हैं कि एज आपके पास कहाँ से कहाँ तक जा रही है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ से स्मॉलेस्ट टू लार्जेस्ट कर लेता हूँ, इनको सॉर्ट ऑन कर लेता हूँ। तो अब आप देखें जो data है मेरे पास वो यहाँ से रेंज ऑटोमेटिकली बन रही है। मैं यहाँ से कहता हूँ पॉइंट फोर टू, यानी कि तकरीबन पांच माह का जो बच्चा है वहां से लेके पांच साल के बच्चे तक को मैं एक ग्रुप में डिवाइड करना चाहता हूँ। फिर मेरे पास अगला छह साल से बारह साल के बच्चे या अठारह साल तक के एडल्ट्स आ जाते हैं, and then I can actually group the other one. So ये हमारे पास बेसिकली एज की वजह से ग्रुपिंग हो जाएगी, ठीक है। फिर दूसरा तरीका हमारे पास ये होता है कि जो हमारे पास यहाँ पे फेयर है, फेयर की बेस पे हम स्मॉलेस्ट टू हाईएस्ट कर लें, यानी कि सात जो डॉलर है या पाउंड है, what ever the rate was, वहां से आप स्टार्ट करें और नीचे की तरफ जाएं तो आपको पता चलेगा कि लोगों ने सात से लेके पाँच सौ बारह डॉलर तक पे किए हैं सेम टिकट में। और अगर आप गौर करें आपको अंदाजा हो जाएगा कि फर्स्ट क्लास के लोग हैं जिन्होंने ज्यादा पे किया है। यहां से चेक करें, ये फर्स्ट क्लास में लोग हैं जो पचहत्तर डॉलर से पाँच सौ बारह तक जिन्होंने पे किया। फिर सेकंड वाले आ जाते हैं, कुछ फर्स्ट क्लास सस्ते में भी गए हैं, ठीक है, जिन्होंने टाइम पे बुक कराया, एंड सम अदर थिंग्स। तो हमारे पास यहाँ पे हम बिनिंग भी कर सकते हैं डिफरेंट चीज़ों की, इसको बोलते हैं एज ग्रुपिंग की बेस पे बिनिंग करना। यहाँ पे उनतीस वाला थोड़ा सा मसला कर रहा है तो मैं इसको नंबर के अंदर कन्वर्ट करूंगा, बिकॉज ये एक नंबर के अंदर कन्वर्ट नहीं हुआ था जो हमने फिल इन द ब्लैंक्स की थी, अब हो गया, सो दैट्स फाइन। अच्छा, सो इस तरीके से हमारे पास जो है वो डिफरेंट जो फॉर्मूले हैं वो चलते रहते हैं, राइट। अच्छा, हमारे पास मिसिंग वैल्यूज भी हमने काउंट कर ली हैं, मिसिंग वैल्यूज के बेस पे हमने काम कर लिया, हमने duplicates भी चेक कर लिया, हमने एज के बेस पे ये भी देख लिया कि हम नया कॉलम भी एक क्रिएट कर सकते हैं और, और भी बहुत कुछ कर सकते हैं। लेकिन अगर आप गौर करें इसके अलावा आप Data Wrangling में और क्या देख सकते हैं, आप कॉलम को स्प्लिट कर सकते हैं। स्प्लिट कैसे किया जाता है, अगर आप गौर करें यहाँ पे नाम दिए हुए हैं आपको, ये पूरा नाम है Johnson mister dot William Cahoon junior, ठीक है। अब अगर आप गौर करें जॉनसन मिस्टर डॉट ये है, फिर बाद में लियोनार्ड, मिस्टर लोनियल, लियोनल लियोनार्ड, ठीक है। फिर इस तरीके से आप देख रहे हैं कि कॉमा एक ऐसी चीज है जिसकी बेस पे first name and last name जो है वो हम सेपरेट कर सकते हैं, ठीक है। सो इसको बोलते हैं data Transformation। आप वो भी काम यहीं पे कर सकते हैं और इस data को transform करके स्प्लिट कर सकते हैं into two columns based on the comma. और यही चीज आपको बेहतरीन तरीके से एडवांस लेवल पे ट्रांसफॉर्मेशन करने के लिए हेल्प करती है। से फॉर एग्जाम्पल मैं इसको सिलेक्ट करता हूँ, ठीक है, बल्कि यहाँ पे पहले मैं एक कॉलम इंसर्ट कर देता हूँ। ये वाला मेरे पास कॉलम आ गया, कॉलम वन, ठीक है। ये मैंने इस वजह से सिलेक्ट, अ, इंसर्ट किया है because you can see the difference जो हम यहाँ पे अब करने वाले हैं काम data Transformation का। और वो काम यह है, मैं इस कॉलम को सिलेक्ट करता हूँ, data पे जाता हूँ, यहाँ पे आप देखेंगे, सॉरी नई विंडो सिलेक्ट हो गई है मेरे से कोई, just give me one second, now it's fine, फिर आ गई। ओके, सो यहाँ पे मैं इसको सिलेक्ट करता हूँ, इस पूरे के पूरे नाम को यहाँ से फिल्टर में ख़त्म कर देता हूँ पहले सारे के सारे। अब आप यहाँ पे टेक्स्ट टू कॉलम भी कर सकते हैं, ठीक है, डिफरेंट columns में भी कर सकते हैं, data को स्प्लिट भी कर सकते हैं। अगर मैं यहाँ पे टेक्स्ट टू कॉलम पे क्लिक करूँ, you will see this window जो आपको अभी बहुत छोटी लग रही होगी बिकॉज ऑफ द थिंग जो भी मेरे से यहाँ पे सेटिंग में एक मसला हुआ है। अब ठीक है। यहाँ पे अगर आप गौर करें, अब आपको नजर आ रहा होगा कि यहाँ पे आपके पास डिलिमिटेड है, फिक्स्ड विड्थ है और यहाँ पे ये data मौजूद है, ठीक है। मैं इसको क्या करता हूँ, इसको मैं सिंपली दो चीजों में डिवाइड करूंगा।
पहली चीज़ ये है कि मैं इसको नेक्स्ट करूंगा, नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पे कॉमा की बेस पे मैं इसको सेपरेट करूंगा, ठीक है, और मैं नेक्स्ट करके नेक्स्ट करके इसे फिनिश कर दूंगा, ठीक है। उसने कहा कि पहले कॉलम यहाँ पे मौजूद है, आप उसे रिप्लेस करना चाहते हैं, मैं कहता हूँ ओके, क्योंकि मुझे पता था कि यहाँ पे कॉलम रिप्लेस हो जाने, इस वजह से मैंने नया कॉलम ऐड किया था। अब इसको मैं बोल सकता हूँ लास्ट नेम, ठीक है, और यहाँ पे फर्स्ट नेम बोला जा सकता है। So this is how you can actually do the transformation. इसको मैं बोलता हूँ लास्ट नेम और यहाँ पे हम कह सकते हैं first name, sorry that's why I am not really big fan of Windows, बहरहाल क्या कर सकते हैं, फर्स्ट नेम, ठीक है। तो ये हमारे पास last name and first name इस तरीके से आ गया। अब ये जो last name and first name है, आप इस तरीके से इसे यूज कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे और भी ऑप्शंस काफ़ी मौजूद हैं, जैसे ये फ्लैश फिल है, ऑटोमेटिकली वैल्यूज को सेव कर देता है। There are many other fills and doing things in a different way, आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। लेकिन मुझे जो बेहतरीन तरीका लगता है वो स्प्लिट करने का, वो टेक्स्ट टू स्प्लिट है। आप इस तरीके से इसे यूज़ कर सकते हैं या आप एक कोमा के बेस पे भी कर सकते हैं ये काम, ठीक है। ओके, अब आप देखें जब वो स्प्लिट किया तो ओरिजिनल कॉलम को स्प्लिट किया है, हमने ओरिजिनल कॉलम नहीं रखा। तो first name and last name हमारे पास आ गए। अब यहाँ पे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि किसी का लास्ट नेम कॉमन तो नहीं है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ और अगर किसी का लास्ट नेम दो से दो ज्यादा दफा आ रहा है वो भी आ जाएगा, या अगर ब्लैंक्स मौजूद हैं तो वो भी आ जाएंगे। जैसे मैं यहाँ पे चेक करता हूँ, मेरे पास ब्लैंक्स हैं, ओके करता हूँ मैं, और यहाँ पे ये लास्ट कॉलम जो है ये मेरी तरफ से एक ब्लैंक ऐड हुआ हुआ है टोटल का, जिसकी वजह से ये मसला आ रहा है। सो मैं इन दोनों columns को वैसे ही रिमूव कर देता हूँ, बिकॉज, uh, दोनों रोज़ को। लेट मी सी, मैं यहाँ से फिल्टर बंद करता हूँ पहले, सबसे नीचे जाके लास्ट वाली दो रोज़ को बंद कर देता हूँ, बिकॉज ये थोड़ा सा मसला कर रही है। और data wrangling इस वजह से आसान नहीं होती क्योंकि आपने काफ़ी ऐसे काम करने होते हैं जो ऑफिशियली आप नहीं कर रहे होते। तो ये हमारे पास कुछ इस तरीके से जनाब data wrangling जो है वो हम कर रहे हैं। हमने स्प्लिट कर लिया, data transform कर लिया और बाकी चीज़ें जो है हमने देख ली। राइट जी, यहाँ तक क्लियर हो गया अब आपको। अब मैं दोबारा से पैसेंजर आईडी की बेस पे data को सॉर्ट कर देता हूँ। तो हमें पता है कि पहला पैसेंजर कौन है, दूसरा कौन है, तीसरा कौन है, चौथा कौन है, सो ऑन एंड सो फोर्थ। अब यहाँ पे आपके पास अलोन का data भी है, लाइव का भी और बाकी चीज़ों का भी है। हम data से विजुअलाइजेशन नहीं कर रहे, हम सिर्फ data को रैंगल कर रहे हैं। मैंने इसको कर लिया सेव, कंट्रोल एस करके मैंने इसे सेव कर लिया। अब ये चीज मेरे पास सेव हो चुकी है, यहाँ पे Titanic data set के अंदर ये चीज सेव हो चुकी है। अब इसका एक और तरीका मैं आपको बताने लगा हूं। मैं गिटहब वाला data जो है वो उसे रिमूव कर देता हूं, बल्कि इसको रखता हूं अभी जस्ट फॉर द सेक आपको समझाने के लिए। इसको मैं बोल देता हूं raw data, raw data Titanic, ठीक है। अब देखें हम एक काम करेंगे, power query के यूज करते हुए कुछ डिफरेंट किस्म के फॉर्मूले यूज करेंगे। यहाँ पे मैं Excel की शीट बनाता हूँ नई, और उसके थ्रू मैं आपको बताता हूँ कि किस तरीके से power query को यूज करके आप data wrangling कर सकते हैं। मैं power query की शीट बना के इसे ओपन करता हूँ। ओपन करने के बाद अब हमने क्या करना है, data पे जाना है, गेट data पे क्लिक करना है, फ्रॉम अ फाइल पे क्लिक करना है और Excel वर्कबुक से data लेना है हमने। फ्रॉम Excel वर्कबुक क्लिक किया। क्लिक करने के बाद अब हमारे पास ये हमें ये डायलॉग देगा। मैं उस जगह पे जाऊंगा जहां पे मैंने वो data सेव किया हुआ है, जो मेरे पास रॉ data है, मैंने इस पे क्लिक करके इंपोर्ट कर लिया। जैसे ही मैंने इंपोर्ट पे क्लिक किया, you will see it is actually connecting to that database जो हमारे पास मौजूद था। और वो data का टेबल Titanic गिटहब वाला ये वाला टेबल है मेरे पास, ठीक है। आया, आप अगर इसी को एज it is import करना चाहते हैं, you can click on load this button, लेकिन मैं इसे transform करना चाहता हूं क्योंकि मैं data को रैंगल करना चाहता हूं, then I will click on transform data, जिससे मेरे पास power query एडिटर ओपन हो जाएगा नेविगेटर के बाद। This is how your Power Query editor can open, can be open. And यहां पे आप देख सकते हैं कि हमारे पास power query एडिटर आ गया। अब इसके थ्रू आपका काम और भी आसान हो जाता है। जितने काम मैंने मैनुअली किए हैं Excel के अंदर, you can do all of those things using Power Query editor. और अगर आपको नहीं पता कि power query एडिटर को कैसे यूज करना है, तो उसके लिए हमने रिसेंटली यूट्यूब पे एक वीडियो अपलोड की है यूट्यूब पे। और अगर codanics पे जाएंगे आपको यूट्यूब के चैनल पे हमारे पे, सो यहाँ पे जाके आप वीडियोस में जाएंगे, वीडियोस में जाने के बाद ये रही जी power query इन 30 मिनट्स। अगर आप इस वीडियो को देख लेते हैं तो ये सारे का सारा काम आपके सामने power query के अंदर हमने परफॉर्म किया हुआ है, which will be easier for you to understand. और इसी वीडियो का लिंक जो है मैं अभी आपके सामने चैट के अंदर भी दे रहा हूँ और मैंने कल डिस्कॉर्ड के सर्वर के अंदर भी दिया था। और अगर आप इसको दोबारा से अब देख रहे हैं, you can actually have a look into this video. और ये power query एडिटर को आप यूज करके सारे का सारा काम जो है वो data wrangling का परफॉर्म कर सकते हैं। इसका सादा सा तरीका क्या होता है, से फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे एज का कॉलम है, आप इसको सिलेक्ट करते हैं, आप transform पे क्लिक कर देते हैं और यहाँ पे जाके यहाँ पे आपके पास मल्टीपल ऑप्शंस होती हैं, जैसे ये फिल का ऑप्शन है, ठीक है, आप अप या डाउन फिल भी इससे कर सकते हैं या आप डिफरेंट किस्म की और भी यहाँ पे कैलकुलेशन करके उसके थ्रू भी data को फिल कर देते हैं। फॉर एग्जांपल मैं इसको डाउन फिल करता हूँ अगर, तो आप चेक करेंगे ये ऊपर जिसकी जितनी एज है वो नीचे डाउन फिल हो जाएगी। ये देखें जिसकी 35 थी वो नीचे 35 हो गई। So this is called down fill. और ये मेरे पास ये फंक्शन यहाँ पे लगा भी है, मैं इसको डिलीट करता हूँ तो ये बैक उसी फंक्शन पे चला जाएगा। सो यहाँ पे चेक करें, ये डाउन फिल था, फिल पे क्लिक करके अप फिल करूंगा तो 54 ऊपर आ जाएगा, अप फिल हो गया, ठीक है। सो नल वैल्यूज इस तरीके से आप देख सकते हैं। मुझे नहीं पसंद आया, मैंने इसे रिमूव कर दिया। फिर इसी तरीके से आप स्प्लिट का फंक्शन भी लगा सकते हैं, some other functions you can use in this Power Query editor. जैसे आप यहाँ पे बाद में क्लोज एंड लोड करेंगे तो आपका data फाइनली Excel की शीट के अंदर लोड हो जाएगा, जैसे आपने किसी और, अम, वेबसाइट से किया था उसी तरीके से। So this is how you can actually use power query. ये होती है जी data wrangling using Excel. इसके अलावा भी इंशाल्लाह आने वाले दिनों में आपको पूरे के पूरे प्रोजेक्ट सिखाए जाएंगे कि data wrangling कैसे करनी है, data को प्रिपेयर कैसे करना है यूजिंग पावर बीआई, क्योंकि पावर बीआई पे भी हमारे लेक्चर्स चल रहे हैं और हमारे आने वाले दिनों में टैबलियो के ऊपर भी लेक्चर चलेंगे। सो मेरी आपसे रिक्वेस्ट ये है कि प्लीज़ अपने जो लेक्चर्स हैं उन्हें साथ-साथ ज़रूर देखते जाएं, क्योंकि आप में से काफ़ी लोग हैं जिन्होंने अभी तक आपकी codanics की जो वेबसाइट है वहाँ पे जाके जिन्होंने कोर्स में इनरोल करवाया हुआ है हमारे डेटा एनालिस्ट के बूट कैंप के अंदर, समर बूट कैंप के अंदर, उनको शायद इल्म होना चाहिए कि हमारे पास पावर बीआई के दो पार्ट्स जो है हमने अपलोड कर दिए हैं, तीसरा पार्ट भी आ रहा है। उसके बाद हम data analysis एक्सप्रेशन पे काम करेंगे और power query की तरह डिफरेंट किस्म की चीज़ों को यूज़ करके, पाइथन का कोड और बाकी चीज़ों को यूज़ करके हम data analytics पे और भी आगे एडवांस लेवल पे जाएंगे। सो आपसे रिक्वेस्ट है कि लेक्चर्स को ज़रूर सुनते जाएं और आप काम करते जाएं। आपको हर तरीके से data analytics आनी चाहिए। अगर किसी का क्वेश्चन ये है कि power query पड़ी है तो मैं Excel में क्यों जाके करूं, भाई एफिशिएंसी के लिए आपको काम करना आना चाहिए। कभी कभार ऐसा होता है कि आप power query से data ही नहीं लेके आते, ठीक है, तो आपने क्या करना होता है, आपका Excel में ही data पड़ा है और आपने रैंगल करना है, आपको नहीं आता तो आप क्या करेंगे। सो हर तरीके से सीखें, आपको हर तरीके से पता होना चाहिए। यही data wrangling की टेक्निक्स हम पाइथन में भी करेंगे, एसक्यूएल में भी करेंगे एंड सम अदर प्लेसेस पे भी करेंगे। सो प्लीज़ आप इन चीज़ों को सीखते जाएं और इंशाल्लाह उम्मीद है मुझे कि आने वाले दिनों में आप और भी ज़्यादा एडवांस लेवल पे माइक्रोसॉफ्ट Excel एंड पावर बीआई को सीख जाएंगे। इसी के साथ ही आज का लेक्चर जो है उसे मैं फिनिश करता हूँ because it's been around sixty minutes और आज आपको समझ आई होगी कि power query, Excel और Excel की क्या वर्थ है। अगर आप वही काम जो पाइथन में मैंने सिखाया हुआ है या मैं सिखाने वाला हूँ आने वाले दिनों में, वही काम आप Excel में कर सकते हैं। और ये मैंने आठ सौ इक्यानवे रोज़ का बताया, आपके पास हज़ारों रोज़ भी हों आप सेम तरीके से काम कर सकते हैं। power query को यूज़ करके आप बहुत बड़े data सेट पे फंक्शंस के साथ काम कर सकते हैं और वही फंक्शन बार बार डिफरेंट data सेट पे लगा सकते हैं। इंशाल्लाह आने वाले दिनों में और भी अपलोड करेंगे और अपना ख्याल रखें, दुआ में याद रखें। और now we will stop this recording. आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप बाद में देख रहे हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक करके नीचे कमेंट्स जरूर दे दें।